जीवन में सुक दुख आते जाते रहते हैं हमिशा हर परिस्थिती में खुश रहा करें कुछ पाने के लिए संगर्ष तो करना ही पड़ता है जीवन भर संगर्ष करना पड़े ऐसा जरूरी नहीं सब के अपने संगर्ष होते हैं हर किसी का संगर्ष एक तूसरे से अलग होता है संगर्ष करने का तरीका भी अलग होता है कुछ लोग संगर्ष करके अपने लक्ष में सफल हो जाते हैं वही कुछ लोगों को अत्यधिक संघर्ष करने के बाद भी असफलता मिलने लगती है। ऐसे लोग तूट से जाते हैं। ऐसे लोगों को तूटना नहीं चाहिए। बलकि अपने संघर्ष को ही कई गुना तक और बढ़ा देना चाहिए। ऐसा करने से परिणाम ऐसे लोगों के पक्ष में आने लगते हैं, जो अपने आपको असफल मानने लगे थे। और वो भी सफल हो जाते हैं। उनका भी जीवन खुशियों से भरने लगता है। समय हर वक्त उत्तम नहीं रहता। कभी कभी समय को उत्तम बनाने के लिए हर संभव कोशिश करनी पड़ती है। अपनी कठिनाईयों और परिशानियों के लिए हमेशा ही दूसरों को जिम्मिदार ठहराना सही नहीं। आपको अपना जीवन अपने तरीके से जीने का पुरा हक है। अपने जीवन के पुर्ण जिम्मिदारी स्वैम ले। यदि आप ठान लेते हैं कि मुझे ये कार्य करना ही होगा। तो दुनिया की कोई भी ताकत आपको वो कार्य करने से रोक नहीं सकती। आपका यह सोचना ही सब कुछ आसानी से मिल जाए यह सही नहीं क्योंकि ऐसा संभव ही नहीं कुछ चिर्जे तो जरूर आसानी से मिल जाते हैं सब कुछ आसानी से मिल जाए यह संभव नहीं आपकी शम्ता वो नहीं जो आपने अभी तक किया है आपकी शम्ता वो भी नहीं जिने पार करके आप यहाँ तक पहुँचे आपकी शम्ता इससे बहुत अधिक है उचाईए कुछ होना अभी बाकी है असली मंजिल अभी बाकी है शुरुआद ज़रूरी है सफर मुश्किल है नामूम्किन नहीं चलो बढ़ाए एक और कदम अपने लक्षे की ओर असली मंजिल अभी बाकी है